यूपी में साथवें चरण के लिए पीएम मोदी ने पूरी ताकत जोग दिये वारानसी में दो दिन में दो शोग किये इसके बाद शाम को DLW मैदान में भी 5000 लोगों को संबोधित किया हला कि जब मोदी स्पीच दे रहे थे तो बीजेपी वर्कर्ज और मीडिया कर्मियों के बीच जड़प हो गई नौबत गाली गलोच तक पहुँच गई मजबूरन मोदी को स्पीच रोपनी पड़ी बताया जा रहा है कि मीडिया कर्मी कवरेज के लिए आगे आना चाह रहे थे लेकिन वर्कर्ज ने उन्हें रोप दिया जिसके बाद वेवाद हुआ हलांकि कुछ देर बाद मामला शांत हुआ तब फिर से मोदी ने बोलना शुरू किया